पानी हमारे सरीर के लिए बहुत ही एहम चीज़ है क्योंकि हमारे सरीर 70% पानी से बना होता है और ये 70% पानी में से सिर्फ 85% पानी से हमारा ब्रेन बना होता है पानी का मात्रा हमारे सरीर से 1% की कमी हो जाए तो हमें ब्यास मैसूस होता है अगर ये पानी का मात्रा 10% कम हो जाए तो हम लोग मर जाएंगे खाने के बगर हम लोग कम से कम 21 दिन तक जिन्दा रह सकते हैं लेकिन बिना पानी के हम लोग सिर्फ और सिर्फ तीन दिन तक जिन्दा रह सकते हैं इसलिए पानी हमारे सरीर के लिए बहुत जरूरी है एक दिन में मिनिमाम यदि आप आदमी हो तो आपको 4 लीटर या फिर आप यादी आउरत हो तो आपको 3 लीटर पानी पीनी चाहिए पानी हमारी सरीर के लिए जितना फाइदेमंद है उतना हम जिस तरह से पानी पी रहे हैं उसे कहीं ज़्यादा नुकसान है क्योंकि जदतर टाइम हम लोग प्लास्टिक चीजों जैसे बोटल से पानी पीते हैं और ये हमारे लिए बहुत इक खतननाख है इस खतरे से बजने के लिए बैग्यानिकों ने एक तरकी भी जात किया है और वो है वाटर कैपसूल जी हाँ दोस्तों आपने सही सुना वाटर कैपसूल इसे नाम दिया गया है ओहो इस वाटर कैपसूल के चल्ले को निकाल कर आप इसे पी एंगे नहीं बलकि आप इसे खाएंगे मुह में रखते ही पानी की कमी को पूर्ती कर देता है ये कैपसुल पानी की बोटल से कहीं ज़्यादा सुरक्सित है और ये मानब इत्यास में पहला आभिष्टकार होगा जो हम लोग पानी को पिएंगे नहीं बलकि खाएंगे ये हमारा आने वाला फ्योचर है आपका क्या राय है इस वाटर कैपसुल के बारे में कमेंट बक्स में कमेंट जरूर करना और आपको इवीडियो कैसा लगा कमेंट बक्स में जरूर लिखना थैंक्स पर वाचिंग